आज का जो विषय जिसके बारे में हम बात करेंगे, जब मुसीबतों के पहाड़ अचानक से टूटने लग जाए सर के ऊपर, एक के बाद एक के बाद परेशानी अगर एक इंसान को घिरे जाए तो एक इंसान क्या करेगा, वो बताने जा रही हूँ। कई बार क्या होता है, कई बार हमारी जो प्लेनेटरी पोजीशंस होती हैं, वो कहीं ना कहीं फेवर में नहीं होती। और कई बार एक होती है एस्ट्रोलॉजी, एक होती है न्यूमरोलॉजी, एक होता है सबके फादर साहब। वो वाली जो कैलकुलेशन है, वो जो हमारा साल शुरू हुआ है, वो बद से बदतर है तो एक इंसान क्या करे? मेरे को ना थोड़े दिन पहले किसी का कमेंट आया था। नाम एकदम दिमाग से निकल गया है ना, कि मैम अगर कोई बदुआ दे तो उसको काटने का क्या उपाय है? तो मैं आपको पूरा का पूरा पैकेज दे रही हूँ। वैसे एक आपको बात बताऊँ, एक आपको अंदर की एक सीक्रेट बात बताती हूँ, ठीक है? एक हार्ट टू हार्ट बात करती हूँ। अगर आप वाकई में कहते हैं ना कि इंसान को जब वो शीशे में देखता है है ना? कई बार तो अपने से ही बंदा झूठ बोलता है, मैं उन लोगों के बारे में बात नहीं कर रही। अगर आप अपने को शीशे में देखते हो, आप अपने आँखों से आँखें मिला के देखते हो, है ना? अगर आपने वाकई में किसी, आपका किसी का गलत नहीं कर रहे, है ना? आप किसी को ठेस नहीं पहुँचा रहे, आप अपनी नीयत से एकदम पाक साफ हैं, तो आप डरा मत करो। आज आपको एक बात बताती हूँ, सुबह बच्चों को खाना देने जाती, सुबह मेरे रोज़ राड़े होते, मतलब ऐसे ही खाना क्यों दे रहे हो खाना। तो एक ना औरत आई, कहती तुम इनको खाना नहीं दो, ठीक है। मैंने कहा, कहती इनसे बीमारियां फैलती है, बिल्ली को उधर बिल्ली को खाना खिला रही थी, उधर भी बच्चे है ना, बिल्ली डॉगी है वो करके। मैं कहा नहीं, मैं कहा मैंने तो खिलाना है ऐसे करके, नहीं ये मेरे बच्चे आज थोड़ा लेट हो गई, उस जगह पे लेट हो गई, वरना मैं चार बजे तक वहाँ पहुँच के सब हो जाता, किसी के मत्था पच्ची नहीं होती मेरी, है ना। उसने मेरे को क्या बोला, देखियो तेरा क्या हशर होएगा, तेरा उल्टा वक्त चालू हो रहा है, ले ना लेना एक ना लेना दो। अब आप एक बात बताओ, हैं, अब अब किस उसने तो मेरे को बददुआ दी, आ, आ, मेरी नीयत साफ, मैं तो क्या कर रही हूँ, मैं तो अपने बच्चे को खाना खिला रही हूँ, ठीक है ना। अब मैं डर जाऊँ, हाय ये वो ऐसा ऐसा, मैं कहती चलो, कहते हैं ना आपको मैं पूरा का पूरा सारा कुछ बता रही हूँ, आप घबराओ मत। फाइनेंशियल क्राइसिस भी कहीं ना कहीं बढ़े जा रहे, पता है लोगों के ना, मैंने तो देखा है, मैं कंसल्टेशन करती हूँ, मेरे को समझ में आता है, उनके इतने चाँद छू रहा था, मतलब एकदम पैसा भी आ रहा है, ये भी हो रहा है, वो भी हो रहा है, घर की खुशियां वाह रे वाह, एकदम मतलब ऐसे करके, है ना, बड़ा बढ़िया घर का माहौल भी है, पैसा भी आ रहा है, ये भी हो रहा है, वो भी हो रहा है। अचानक से कुछ ऐसे हो गया कि वो कहते हैं ना कई बार, क्या बोलूं, दीवारें घर की रोती हैं, ऐसे ऐसा होता है, मतलब समझ नहीं आ रहा कि अचानक से हुआ क्या, एकदम ठप, एकदम बंद सा हो गया। तो मैं पूरा पूरा आपको चीजें बताती हूँ, उस उस उससे आप चलो। मैं कहती है ना, जैसे अचानक से अच्छी खासी जॉब चल रही थी, अचानक से एकदम रेजिग्नेशन मतलब एकदम उनको बोला कि आपको रेजिग्नेशन लेटर देना पड़ेगा रातों रात, जबकि एक बाप जिसकी बेटियाँ भी हैं, जिनकी शादी होनी है, आप सोचो उस बाप का क्या वो होएगा। जे एक बाप जिसकी, जिसको पता है बच्चों की फीसें वगैरह जानी है, खुद बंदा रेंट पे रह रहा है, रेंट देना है, सब कुछ देना है, सब कुछ देना है, कैसे होएगा? तो मैं आपको एक पूरा जिस लिहाज से चला रही, आप चलो। देखो पितृदोष भी होता है, पितृदोष पितृदोष मैटर करता है देखो, लेकिन ये जो लोग बोलते हैं कि जी पितृदोष है तो ये पूजा करानी पड़ेगी, ये वो ऐसा ऐसा करके, वो एक बार का कार्यक्रम नहीं होता, वो आपको खुद खुद तर्पण करना पड़ेगा, तभी बात बनी बनूगी, तभी सब हो जाएगा। आपको मैंने बोला ना, दूसरे भाव में पांचवे, सातवें, ग्यारहवें बुध शुक्र राहु, जैसे कंजंक्शन बुध, जैसे बुध राहु या शुक्र राहु, आप समझे, बुध राहु या शुक्र राहु, बुध रा, ऐसे करके, है ना। और मैंने आपको क्या बोला था, जब जुपिटर का, बृहस्पति का अगर संबंध बनेगा, जब बेशक ग्यारहवें भाव में या सातवें भाव में, जैसे शुक्र शनि, आप समझे, या तो बृहस्पति राहु, तो वो क्या करेगा, वो पितृ दोष उत्पन्न करेगा। अब हम जी परेशान बहुत है, हम किसी के पास गए, तुम्हारी श्रापित पत्री है, श्रापित पत्री भी मैंने आपको हमेशा समझाया, दसवें भाव में जैसे शनि केतु हो गया, चंद्र केतु हो गया, चंद्र राहु हो गया, सूर्य शुक्र हो गया, है ना। आपको मैंने बोला बुध बृहस्पति हो गया, ये अगर दसवें भाव में ये है तो वो क्या बोला जाता है, अंधी पत्री। स्ट्रगल तो आएगी, तय बात है, ये तो बात है ही है। मैं कहती अगर लेकिन केपी सिस्टम से दसवां ग्यारहवां घर कहीं किसी लिहाज में कनेक्टेड है तो फिर कहीं ना कहीं बचेंगे, लेकिन उसका इफेक्ट तो फिर भी रहेगा ना। मतलब कहने का मतलब ये, अब चाहे आपको कह ना, घर मन में डर भी बैठ जाता है, मन में डर भी बैठ जाता है ना इंसान की रूह, क्योंकि किस एक इंसान ने इतनी डिफिकल्टी देखी है, अगर मान लो कोई आपको कुछ ऐसा बोल भी गया तो दिल दहल जाता है, है ना, कि मैं फिर से तो उस वो जो अंधेरा देख के आई हूँ, जो अंधेरा देख के आया हूँ, मैं फिर दोबारा तो नहीं देखने को मिलेगा, मतलब ऐसा है ना। कोई बात नहीं, पहली चीज तो आप एक काम करो, एक तो सुबह उठते ही है ना, आ, क्या कहते हैं, महामृत्युंजय का हवन करो। सिंपल है, कोई ऐसी बात नहीं। क्या कहते हैं, गाय को पिला, देसी कपूर घी डालकर अग्नि जला लो, ठीक है। और ये ना तब भी बोलो, ये मैं कर्म करने, अपना नाम बोलो, अपने घर घर वालों का नाम बोलो और पितरों को नमस्कार करो, पितरों को माफी मांगो, मैं ये कर्म करने जा रही हूँ अपने ग्रह शांति के लिए, ऐसे करके अपने पितृदोष, पितृदोष शांति के लिए भी वो वाला भी मैंने आपको बताया, ओम ग्राम ग्रीम ग्राम स गुरुवे नमः स्वाहा, है ना, वो भी मैंने आपको बृहस्पति का बताया। आप महामृत्युंजय से करो, मैं कहती।
वैसे तो बरगद की जटा वाला भी बोला था, लेकिन कभी हो पाता है, कभी नहीं हो पाता, लेकिन हमारा ये वाला जो रूटीन है वो खाली ना जाए, मैं इस करके कह रही थी, ठीक है। दूसरी चीज़ आपको बताती हूँ, शनिवार को जैसे मंदिर के बाहर बैठे होते हैं, है ना, एक तो कचौड़ियाँ, काली उड़द की दाल की बनती ना कचौड़ी, कचौड़ियाँ और खोए के पेड़े, वो प्लेट में ऐसे करके कचौड़ी रख लो, दो खोए के पेड़े रख लो, जितने बैठे हैं जित जिस हिसाब से हो सके उनको सब शनिवार के दिन ये वाला कर्म करो। अब पकड़ते मंगल को, अभी तो चंद्र को भी पकड़ना है, क्योंकि जब अगर फाइनेंशियल क्राइसिस बहुत ज़्यादा बढ़े जा रही है, कई बार क्या होता है हैंड टू माउथ वाली सिचुएशन हो जाती है, मतलब है ना, ये अपनी ज़रूरतों के लिए भी वो पूरा नहीं हो पा रहा, मतलब ऐसे करके। तो मैंने आपको एक बार क्या बताया था, एक तो थोड़े से गेहूं, थोड़े से चावल और मसूर की दाल, उसके ऊपर आपने दूध का छिट्टा मारना है और सोमवार को इसको मंदिर में रख के आना है। बेशक एक एक, एक मुट्ठी डालो, कोई मैं समझती हूँ, एक एक मुट्ठी डालो, वो भी मुझे चलेगा। ये सोमवार को करना है, अभी मंगल को भी पकड़ रही मैं, मंगल को भी पकड़ रही, लेकिन ये वाली जो चीज है ये हमारी सोमवार को होगी। मंगलवार को हम क्या करेंगे? मंगलवार को कई बार मंगल शनि भी होता है ना युति में, तो भी कितनी दिक्कत होती है, कोर्ट कचहरी के मसले, हॉस्पिटलों के चक्कर, जिंदगी में जिद्दोजहद, इसका काम ही यही है। मतलब है ना, बोलने वाली बात नहीं है, मतलब क्या बोलो, जीवन ही संघर्ष लगता है। आ, हर दिन ऐसा ये मैं समझती हूँ, जब इतना सर पे चीजें होती हैं, ये भी देखना है, वो भी देखना है, वो भी देखना, तो कहते हैं ना एक इंसान जब सोकर ही उठता है, एक होता है बंदा फ्रेश उठ रहा है, हाँ, ऐसा है ना। कई लोग दे लुक फॉरवर्ड टू, मतलब कि आज का दिन ऐसा, you know there is a motivation, लेकिन जब इतना बोझ होता है तो वो मोटिवेशन धरी की धरी रह जाती है, चीजें ही ऐसी, सिचुएशन ही ऐसे बनती है, सीधी बात है। आपने क्या करना है, एक जबरदस्त सी चीज बताती, इसको एक नियम बांध लो बाबा। आपने गुड़ की जो गेहूं की रोटी होती है वो बना के उस पे थोड़ा सा घी लगाकर, थोड़ा सा घी लगा देना, उसको गाय को खिलाना मंगलवार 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 को शुरू कर दो आप। आपका मंगल कहते हैं ना, कहीं ना कहीं मंगल का को भी फेवर में किया हमने, बृहस्पति को भी फेवर में किया। इसको एक नियम बांध लेना और ये हर मंगलवार मंगलवार तो कम से कम करना ही करना है। और अगर वाकई में झगड़े भी बढ़ रहे हैं, नुकसान भी बढ़ रहा है, एक के बाद एक के बाद, मतलब चार अगर आपके घर पे लोग हैं, लेकिन सीधे जब बैठते बैठते बड़े अच्छे से है, लेकिन अचानक से कुछ होता है, एक इधर एक तितर पितर हो जाते हैं, आधा घंटा भी मुश्किल से इकट्ठे नहीं बैठ पाते। किसी हर बंदा रह तो रहा है घर में, लेकिन हर बंदा कहीं ना कहीं अपने में अधूरा है।
क्या करेंगे? ये जो मियाँ बीवी के झगड़े भी होते हैं, ये फादर साहब है फोर्टी थ्री डेज़ की साइकिल है, आपको आपकी दुकान भी नहीं चल रही, आपको लग रहा है कि कुछ बद्दुआ लगी, कोई नज़र लगी, ये नज़र के बारे में बात कर रही, ये वाकई में बेड़ा पार करेगा, ये वाकई में आपके घर पे जो झगड़े हो रहे हैं, आपको समझ नहीं आ रही है क्या हो रहा है, उसको उसको आए, आएगी काबू में, और पक्का वादा है, आएगी तो आएगी, कह दिया तो कह दिया, बात खत्म। क्या करोगे? चार आ, क्या कहते हैं, चार लाल मिर्चे अपने घर के चार कोनों में रखो, चार, और चार दाने वो जो काली मिर्च के होते हैं वो रख के रात को रख के सो जाओ आप, है ना, वो रा, रात को रख के आप सो जाएँगे। सुबह जो है घर के बाहर किसी कंडे पे, कंडा कंडा होता है, मैं तो कह रही थोड़ा सा गाय का उपला रख लो, कपूर जलाकर उसको डाल दो, वो अपना जलता रहेगा जलता रहेगा, मतलब घर के बाहर होना चाहिए ये वाला जो है करम। आपने रात को रख दी और घर के बाहर जला दो, लगेगा थोड़ा सा लगेगा, कभी ये भी लगता है हाय मैं क्या कर रही हूँ। आप ये मत सोचो, आप बस जिस हिसाब से बस वो कहते हैं ना घोड़े के इधर सीधा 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 चलता रहता है <laughs> थोड़ा टाइम ऐसा सीधा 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 चल लो। हवन आपका मिस नहीं होना चाहिए। जितनी ये चार पांच चीजें आपको मैंने बताई हैं, ये रूटीन से आप ये फॉलो कर लो। आपको किस चीज पे वीडियो चाहिए वो मैं बनाऊंगी, आप कमेंट करो, है ना। वो अंतर्मन हीलिंग पे भी आएगी, जो आप कमेंट करोगे उस पे भी मेरे को यही वाला कमेंट पकड़ना था एक्चुअली, ये बद्दुआ वाला। लेकिन अगर अपन सच्चे, अपन किसी का वो नहीं कर रहे हैं ना, क्या कर रहे, आज भी उसने जो बोला क्या कर रही थी मैं, क्या कि तुम्हारी मज खोली सी, सीधी बात, मतलब वो वो क्या वो देखते नहीं है ना, मतलब ऐसा कभी डरने का नहीं। जब अपन सच्चे ना तो है चल कोई बात नहीं, देखो द, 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 देखा जाओ जो हो, सीधी बात, ये एटीट्यूड रखने का है ना, कोई घबराओ मत। बाकी एक आपको बात बताती मैं, मेरे को ना बहुत मैसेजेस आए हुए थे, उसमें से मैंने ना कुछ कुछ के देखे भी थे कि वो एस्ट्रो वास्तु प्रोफेशनल कोर्स करना चाहते हैं जनवरी वाला बैच। मैं उनको रिप्लाई करने लगती हूँ तो एक कॉल आ गया, फिर कंसल्टेशन हो जाती, तो रिप्लाई कुछ लोगों के मेरे करने रह गए हैं। I am very sorry, कुछ कुछ लोगों के मैसेज देखे भी थे, रिप्लाई करने लगी तो वो एकदम, वो आपको पता है बैक टू बैक कंसल्टेशन होती। एक बार फिर से व्हाट्सअप कर दो, आज सबसे मैं एक एक बार बात जरूर कर लूंगी, पूरी डिटेल्स दे दूंगी एस्ट्रो वास्तु की, या वास्तु प्रोफेशनल कोर्स करना चाहते हो या खुद के लिए करना चाहते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ठीक है जी, चैनल को सब्सक्राइब करो, मेरा दिल अपने दिल से जोड़ लो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, इसलिए करो सबकी जिंदगी ठा हो जाए। ओके then, bye bye, नमस्कार।